ज़ता में है और साड़े चार साल निकल चुके हैं छह महीने बाद चुनाओ है तो आप बीबी या तो आप प्रेस कॉंफरेंस करके ये कह दो कि मैंने उस समय जूंटे आरोप लगाये थे तो हम समझ जाएगी ये आपने जूंट बोला था आज कॉंग्रेस पारटी को मजबूत करने की बात करते हैं और हर मंज पर निशा नहीं होते आदें ये पाईलेट साब और हम लोग जो लोग बेटे हैं जितना इनका बासन मुख्य मंत्री जी का चाह सारे चाहर साल का सुन लो, उनका एक ही बक्सद है कि पाइलेट साब और ये लोग पारिटी छोड़ कर चले जाए और हमारे लोग पिछे सोख पर राज कर ले। जातियों, ये कॉंग्रेस पारिटी हमारे पुर्व जोने खड़ी की है, हमारे दादा पर दादा नो इनी वोर्ड देकर इस कॉंग्रेस पारिटी को इतना बनाया है, हम कहीं नहीं जाएंगे, यही चाहती पर मुंग दलेंगे और यहीं रहेंगे, आज हर सुबह उठकर सब्ता में बैठे लोगों का एक सुबह उठते ये सवाल होता है कि आज पाइलेट साब क्या कर रहे हैं कि अच्छा कॉंग्रेस के पक्ष में बोल रहे हैं जाके मंच पर फिर उनके लिए बद्र बासा का परियोग किया जाता है और वो बासा जो हम लोगों ने किसी राजनेता के मुझसे नहीं सुनी आज जिस मुद्दे को लेकर पाइलेट साब निकले हैं उसको समझने की जुरत है पेपर लीग हुआ किस ने पेपर लीग किया साथियों पेपर लीग करने वाली संस्ता जिस संस्ता को आ देनिये सोनिया गांदी जी ने इस देश को नोजवानों को अधिकार देने वाले नेता राजियु गांदी जी के नाम से बनाया था राजी उगांदी स्टेडी सरकल उसकी सिख्षा में हम लोगों ने उनिवर्सिटी में उसके केम्पों में भाग लिया है और जब राजी उगांदी स्टेडी सरकल के लोगी पेपर में सामिल है लीग करने में सामिल है तो कहां कॉंग्रेस की बात रह गई, कहां सोन्या जी और कहां राजी उगंदी जी की बात रह गई जो दलाल पकड़ा गया, उसके घर पे बुल्डोजर चला दिया जैसा पाइलर साब ने कहा और बात खतम हो गई, कर्टारा को किसने नियुक्ती दी इस बात पर सवाल उठेगा आज गाओं से जो लोग एक एक दो दो लाख रुपे लगा कर इन कोचिंगों में अपने बच्चों को पढ़ाते हैं वो सवाल पूछेंगे कि सुबासगर का नाम इसमें क्यों नहीं आया क्योंकि वो आपका प्रिय है, कोई ने पाराशरोर जारो ली इस बात का सवाल जनता पूछेगे और हम भी पूछेंगे जो कारवाई करनी हम पे करें और जो आप लोगों को जो बाता में बोलना हम आप लोग बोलने मैं आदेने पाइलेट साब से यही कहना चाहूंगा कि पाइलेट साब ये नोजवान आपको याद रखेगा और इस यात्रा की जुरत क्यों पड़ी क्योंकि जब हम लोग फिर वोट मांगने जाएंगे तो जिन लोगों को सुनना नहीं है उनसे कोई नहीं पूछेगा पाइलेट साब आप से लोग पूछेंगे कि जब 22 से खराब हो रहा था नोजवानों का तो आप गर में क्यों बेट हैते तब उनके पास कहने के लिए टाइम नहीं होगा वो नेता जिसकी कहां पड़ाई हुई किस परिवार में पैदा हुए पाँच साल इस राजस्तान की सड़कों को एक एक घर घर जाकर इनोंने चाना और आज 45 डिगरी टेंपरेचर है 45 डिगरी उसमें पांच दिन से यहां आए है इस बात को हम लोगों को याद रखना पड़ेगा मैं आदेने पाइलेट साथ से यही कहना चाहूंगा कि पाइलेट साथ जो लड़ाई आपने सुरू की है वो जिसकी मस्थ पे खतम हो हम लोग तैयार है जो पुर्बनी ये लड़ाई आपकी मांगती हम लोग तैयार है जो करना ये कर ले लेकिन जिन मुद्दों पर आपने बात रखी है उनका जबाब सरकार साथ आप लोग लेकर रहे धन्यवाद राम राम साथ जैहिन